आज हम बात करने वाले हैं ज्वार की रोटी के बारे बें जहां हम जानेंगे क्या किड्नी मरीज ज्वार की रोटी को खा सकते हैं? ग्याने लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चानल किड्नी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें साथ ही बेल आइकन को सरूर दबाएं ताकि आपको हमारे चानल से जुड़ी सभी अपडेट्स ताइम पर मिलती रहे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं क्या आप जुआर की रोटी के फायदों के बारे में जानते हैं क्या आपको पता है कि जुआर की रोटी ने सिर्फ आपके वेट को कंट्रोल रखती है बलकि यह आपको पेट से जुड़ी समस्या और हार्ट में होने वाली परिशानियों से भी बचाय रख सकती है दरसल ज्वार की रोटी में फाइबर की मात्रा अच्छी पाई जाती है जो आपके पेट से जुड़ी समस्यां उसे आपको बचाई रखने के साथ साथ वेट को कंट्रोल रखने में भी काफी जादा important रोल ने भाती है आपको बता दें कि फाइबर शरीर में गुड़ कॉलिस्टरॉल को बढ़ाने का काम करता है जो ब्रट सर्कूलेशन को ठीक रखने के साथ ही हाट के लिए भी काफी सादा फाइदे मन माना चाता है क्योंकि इसमें मौझूद क्याश्यम आपकी हड्डियों को मस्बूत बनाए रखता है अगर आप जवार की रोटी खाते हैं तो इससे आपका diabetes लेवल भी कंट्रोल में रहता है साथ ही इसमें मौझूद काबो हाइडरेट आपको कई सारी बिमारियों से बचाए रखने का काम करता है तो ये हैं जवार की रोटी को खाने के कुछ ऐसे फायत है जो आपको भी मिल सकते हैं अगर आप इसका सेवन करते हैं आईए अब जानते हैं कि क्या किड्नी मरीज जवार की रोटी को खा सकते हैं अगर किड्नी के मरीज़ों के लिए जवार की रोटी के सेवन की बात करी जाए तो आपको बता दें कि किड्नी मरीज जवार की रोटी का सेवन नहीं कर सकते क्यूंकि ज्वार की रोटी में पोटाशम काफी हाई अमाउंट में होता है जो डामिज किड़नी की समस्या में नुकसान पहुचा सकता है इसलिए अगर आप एक किड़नी के मरीज हैं तो ज्वार की रोटी का सेवन ना करें तो आज के लिए बस इतना ही, आपको इविडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही इस विडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी न भूलें हम आप से मिलेंगे एक नए विडियो में, तब तक के लिए अपना खयाल रखें, हेल्दी रहें, नमश्कार